हेलो एरिवन, वेलकम टो यूटूब चैनल आश्य टॉक्स आज की इस वीडियो में मैं आपको केप जेमिनी की तरफ साई बहुत एच्छी हाइरिंग अपॉर्शनटी के बारे में बताने वालो अगर आपको इस वीडियो लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेए और अगर आपको मैरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले जैसी के आप देख सकते हो यहाँ पर आपको देखने मिल जाता है केप जेमिनी इंजिनेरिंग की दरफ से हारिंग हो रहे है केप जेमिनी का भी पार्ट यह आप देख सकते हो be the nexus between talent and opportunities तो यहाँ पर दो job role देखने मिल जाती है network trainee and network engineering ठीक है तो इस तरह से आपको दो job role देखने मिल जाती है education की बात कर ली चाहे तो आप यहाँ देख सकते हो अगर आपने B.E. किया है, B.T.E. किया है B.C. किया है, M.C. किया है, B.A.C. या M.C. किया है, तो भी आप इस job role में apply कर सकते हो, network trainee job role में यहाँ पर आपको different branches देखने मिल जाती है computers, electrical, electronics, telecommunication, instrumentation, ठीक है batch की बात कर ली जाए, तो 2019 and 2020 batch के लिए job opportunity होने वाली and totally freshers के लिए job opportunity होने वाली तो बहुत अच्छी बात है location की बात कर ली जाए, तो गुरगाओ, हैदराबाद ये तो location यहाँ देखने मिल जाती है फिर skills देखने मिल जाती है, तो यहाँ पर आप communication skills जो है, वो strong होना चाहिए साथ साथ आप देख सकते हो an attitude and appetite for learning new technologies evidences by the ability to expand upon core knowledge तो new technologies learn करने के आपके ability होने चाहिए, आप curious होने चाहिए new चीज़ी सीखने के लिए, साथ सा 24 into 7 work करने के लिए आप willing रहने चाहिए, तो यह सभी चीज़ यहाँ पर mention की गई है, यहाँ पर आपको apply button भी देखने में जाता है, तो आप देख सकते हो यहाँ पर registration link भी दी गई है and code भी दिया गया आपको, ठीक है फिर भी मैं आपको description में registration link और code दोनों ही provide कर दूँगा अब next job role जो आ जाती है, network engineer की भहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर B.E.B.T.C. candidates से apply कर सकते है, वो भी 2021 pass out badge के, ठीक है यहाँ पर फ्रेशर्स के लिए होने वाली है गुर्गा और हैदराबाद सेम लोकेशन है और यहाँ पर आप देख सकते हो, skills भी सेम ही required है, communication skills strong चाहिए, साथ-साथ new चीज़े सीखने के लिए आप willing होने चाहिए, 24 into 7 work करने के लिए भी willing होनी चाहिए यहाँ पर भी आपको registration link और code देखने मिल जाता है, तो जैसे ही मैं आपको link provide करने वाला हो, उस पर आप click करते हो आपके सामने कुछ इस तरह का web page ये पेर होने वाला है यहाँ पर आपसे code required है जो की code यहाँ पर आपको देखने मिल जाता है, आप देख सकते हो share कर दीजे, thank you